हे गाइज वेलकम बेक टू माई चैनल और गाइज यह है कि मैंने जो नया एक्स पल्स लिया था इसका रिव्यू वीडियो नहीं बनाया थोड़ा प्रॉब्लेम था मेरा और आज हम बताने वाले एक्स पल्स का बारे में इसमें क्या फ्यूचर है मैंने क्यू लिया है एक्स क्यों मैरा प्लैनिंग दूसरा था बाद में मैंने एक्स पल्स ले लिया क्यों वज़ा क्या है आप लोगों को दिखाते हैं और उसका साथ ही बात करते हैं चलिए ताइज यह हो गया मेरा एक्स पल्स टौहंड़ेट फूर वी इसमें सबसे पहले आते हैं यहाँ पर मीटर पर और यहाँ पर दिखिए यहाँ पर ओप्शन दिया हुआ है इसमें दिखिए ट्रिप वन है ट्रिप टू है प्लस यह ब्लूतू कनेक्शन भी है इसमें और यह हो गया इको मोड इको मोड भी है वस्ति यह ओप्शन है और इसमें जो यह चूश दिया गया है इस्टार्ट चूश तो इसमें क्या है डबल टी भे नॉर्मल वाइक जैसा नहीं है इसमें दिखिए पहले यह चूश दे दिया अभी यह स्टार्ट होगा और फिके भी देखिए इतना हाइट है है हाइट यह बहुत ही ज्यादा है और पीछे में यहाँ पर गड़ लगावा था उसको मैंने खूल दिया है और इसमें क्या है चार्ज का जो सिस्टम में चार्जिंग सिस्टम भी है सिट का नीचे चलिए यह वह भी दिखाते है कि इसको खोल दिया है इसका अंधर जो है चार्ज के लिए आपको ex- कुछ भीनी लगा अना है यह जो है यहाँ पीटिंग कर देगा इसको जो है इसका खीच देंगे तोρεί निकल जाएगा निकलने के बाद यहां पर इसका फिटिंग हो जाएगा और इसका सीट देखिए सीट गया है काफी हाइट तक जाता है टेंकी का उपर तक साइलन्सर इतना हाइट में है पीछे भी डिस लगा हुआ है और फ्रेंड में भी डिस है प्लस इसमें और इसमें क्या है ना ओफ रेडिंग के लिए खास ये दिया गया है यह दिखे यहाँ पर जो है आपका कई कीचर चड़ा के पेर ना फिसले आफ रेडिंग जब करेंगे अप लोग इसको भी खोल सकते इसको खोल देना है उसका बाद आराम से चला यह पेर नहीं फिस दिया गया है यह लिटी लाइट यह भी बहुत मस्त है इसका दिखें अब गाड़ी तो आप लोगों को दिखा दिया प्लस इसमें क्या है चलाने में इतना मस्त है यह गाड़ी ऐसे कुछ प्रॉब्लेम नहीं बस मेरे को एक ही दिक्कत लग रहा है इसका जो सामने वाला य जाधा ही भारे कई फिर थोड़ा लग जाता है बस यह इतना कुछ प्रॉब्लेम नहीं चलाने में क्या है यही अच्छा है सब जैसे की छोटा अटा गड़्डा हो पता ही नहीं चलता है तो इसके लिए बहुत अच्छा है मैंने हिमालयन लेना था तो देका हमालाइन से मे मेरे को यह तीन फ्यूचर में बजट में भी अच्छा है प्लस इसमें क्या है जांपिंग में भी अच्छा है और हाइट में भी ठीकी है प्लस यह हो गया कि आपको कम पैसा में अच्छा बाइक चाहिए तो अफ्रोड रोंडर के लिए यह आपको सही है ऑफ्रोडिंग भी सा लाएंगे तो देखिये का अबको पप्छेश पsis पता होगा इसका बारे में एक्स पाल से कैसा है किया है तो कुछ भी पूछना है या आप लोग मिलेगे आप लोग में स contact का साथ दूसरा ज़गह में यहां पे ऌफ रैटिंग करें अता के लिए बाई बाई बाई